इस प्राइब कोई कुछ चेक नहीं गिया बस एक पासपोर्ट मेरा लिया था उन्होंने और कुछ भी नहीं लिया उन्होंने उन्होंने विए कोई जाओगे कहां पे घूमोगे क्या प्लाइन है कितने डॉलर्स आप क्यारी कर रहे हो बस यही सब सिंपल कोशन पूचे उन्ह उन्होंने थोड़ा सा लफड़ा किया वाई जैसे मैं कस्टम ड्यूटी पहुंचा उन्होंने फाइनली इंटरनेशनल ट्रिप की त्यारी हो चुकी है अभी हम यह जान लगया न्यूजिलेंड और फिलाल आपका भाई पूरा बेटी बैग हो चुगा अभी निकलते हैं अ अभी हम लोग तो जम्मू एरबोर्ट पर है घर पर मेरे को इतना टाइम नहीं विला यार व्लॉग वगरा शूट करने का तो चलो अभी देखते हैं अपनी फ्लाइट इसमें से कौन सी है तो गाईज अभी चलते हैं पहले बोडिंग पास रेते हैं फिर आगे लेखते हैं सो गाईज फाइनली जा रहे हैं अपने गेटिंग एरिया में भाई हमारा गेट नंबर चार है यहां से बोडिंग पास वगरा सब मिल गया है और अब भी निकल रहे हैं वह चचा अगोडे बे किदर बैठे हो इस फिलाल पोंच चुके हैं यहां पर बैठके करते हैं अपन सब्सक्राइब को तोड़ा सा रूड लगा भई उसने पता नहीं यार मेरे को ऐसा लगा या उसका इसा कुछ मोटीव ता कि मेरा मजाग वगएर उडारा था मतलग दोने मिलके मजाग उडाते हैं पर चलो कोई बात नहीं हैं तो भाई हम लोग भी पहुंचे किया दिली ड दारू दूरू का शकीन यहां पर आसकता भाई हराम से अपनी बौतले वगरा लेकर जाओ अब शड़ी बौतले बहुतले दारू अलोबंदों के लिए जन्नत है भाई देखो वाई शड़ी बौतले लग गई है एक तो भाई मेरे को इनका सिस्टम समझने आ रहा कभी इस पर वेज रहे हैं पदा नहीं क्या नहीं नहीं पता आप देखते हैं मिलते हैं फिर से बात ही कठे यह ना वड़े है और उसके बाद मिलते आपको फिलाल गाई क्यार यहां पर बैठा हूं आकर देखो ने ढूंजर हो जादा दोस्त होता है कोई बाते बैगरा इकर लोता सहारा मेरा कैमरा बैक चलो कोई नहीं बोर्डिंग टाइम तो वैसे आठ वजे का दिया हुआ है मेरे इस पर बोर्डिंग पास पे बट नौम बजे की फ्लाइट है नो जया से में तो फ्लाइट उडएगी तो देखते हैं वही कब तक मिलती है भी हमें एंट्री प्रोब्लम हो गया मेरा कैमरा जो मेरे बैग में रहा गया था वाई जो कि मेरा बैक था वाई लगेज वो ना मतलब प्लेंग में रखवा दिया था पहले मैं आगो कैबिन मेरका और बात बटोलोने एर होसे से रेन ये ठानसर करवा दिया था तो उस-वजह से एर मेरा क्यामे ना उसी बैग में चले और मेरे सारे डोकुमेंट्स भी उसी बैग में चले गए अब खाली मेरे पास पासपोर्ट और बोर्डिंग भास अब देखते यार क्या सीन रहता है फिलाल बैग लेने की पूरी कोशिश रहेगी भई अभी पहले सबसे पहले तो बैग लेंगे यार और फिलाल यार यहां का वेधर बहुत अच्छा लग रहा है एक को देख भू अप भी भाई तो चलो यार इस चलते हैं पहले बैग लेंग लेते अपना यार बाकी सब बाद में देखेंगे हैं क्यूंकि उसमें सारी जरूरी सीज़े उसमें यह बहुत आप लोगोंगको एक चीज के उपर मैंने अप्डेट देन थी वहाई कि आप लोग ना इम्मिग्रेशन से ड़ते रहते हो बट भाई इम्मिग्रेशन ना कुछ भी नहीं है जो कुछ भी होता भाई सब्सक्राइब करते हैं पूरा बंदा सच में जैनुल ट्रावर है या नहीं है यह सब चीज रहते हैं चलो बाकी सारे अपडेट्स ना आपको मैं कहीं रूप के देता हो भाई अपने होटल चलते हैं बाकी होटल जाके रैस्ट बगएरा करते हैं वहाँ पर आपको मैं चेज टांस लेन 喜欢 दिनल जनीगते हैं यहां से बहुर चल थे प्रेस नाइयच लगते हैं कासे yeah है यहां की नाइट लाइफ पार किकिось पाता है आप देखते है क्या सब्सक्राइब को मैं खरांग जाके बाकि मेर को यहां पता बगहरा नहीं है कुछ कहां पर जाना कहां पर याद रखूगा यहां से और पता चले वह यह पूल गया अपने पर इंडिया में किया कि जाधतर मतलब बाइक सो गहरा देखने के लिए मिर जाती हैं बट यहां पर मैं बूलूगा कि 90% तक गाड़ियां तो मैं हलंड बाकि मेरे अपको कर्दा यहां में मोट कर दो डर्लॉगी यह आज मैं व्लॉग कि रहा है गया घ्रहिद कॉर यहां परै किसी तरह भांडो हो बाकि मैं को मोटे वलॉग्ण मा। मस्त LAUD जो भेमи टूर्स से ुऩ़े बरहरण यरमा गेट को दक्के दें यारो फॉली गी मैशायाथ थो ना हुआ निवटा कि की भी लगानी लगानी बड़ती है यह भी कोद़ती है यारो हुआ है इतना ने बता किefी लगानी बड़ती Confirm Iraqi constitution तो चलते हमें जाना अभी 9th फ्लॉर पर यहां पर भी की लगाने पड़ेगे लिफ्ट में भी की लगानी बड़ती है यहां पर आसे की लगाएंगे यहां पर 9 नमबर दबाया और हम लोग सीधे अपने फ्लॉर पर अभी आपको मैं बदाता हूं कि इमिग्रेशन बेना क्या कुश्चंस में से किये उन्होंने सबसे पहले तो मेरी फ्लाइट थी दिल्ली से सिंगापूर तक की सिंगापूर एलाइंस में ली थी और भाई जब भी आप लोग ना न्यूजिलैंड या कहीं पर ट्रावल करें तो सेम टिकेट पर PNR कराया करो मतलब रिटार्न टिकेट भी एक ही PNR पर फ्लाइट में तो वहां से जम्न न्यूजिलैंड आया तो न्यूजिलैंड पर बारइप लेंगापूर कोई एस और कोई कुछ नियूजिलैंड में तो तो वहाँ से जब मैं न्यूजिलेंड आया तो न्यूजिलेंड में आके सबसे पहले मैंने इंग्रेशन करवाई भई अपनी इंग्रेशन क्लियर करने के बाद भाई इमिग्रेशन वालों में मेरे को सिंपल कोशन कोई कोई कुछ चेक नहीं गया बस एक पास्पोर्ट मेरा भाई उन्होंने थोड़ा सा लफडा किया जैसे मैं कस्टम ड्यूटी वहुंचा उन्हें भाई मेरा बैक हो गारा सब को तो होता है यह उसमान आपके पास है आप कितने दिन के तो वो सब भी एक बार कर लेना वाई उस काड को फिल करने के बाद वो काड ना आपको वहां पर दिखाना होता है मतलब जहां से आप बैगेज वेगर अपना रिसीव करके आगे जाओगे आपको फिर वो डाल देंगे कस्टम ड्यूटी का नंबर देंगे किस काउंटर पर आ हमारी तो वहां पर आपका बैग वगरा चेक किया जाएगा तो मैं तो बोलता हूं कि जार अगर आप आ रहे हो ना तो ज्यादा समान मत करी करो सिर्फ अपने कपड़े वगरा और यह साबुन वगरा यह सब कुछ लाने के जूरत नहीं है वो सब यहां पर मिल जाएगा तो उन्होंने बोल दिया ता चॉक्लेट का कुछ हूं तो यहां पर सिरो नहीं क्यintus बेस और भगां ठेक हो है तो मेरे पास तो वो सब देखा उन्होंने उसके बाद उन्होंने मेरे को पूछा कि भाई क्या करने जा रहे हो तो मैंने उनको बोला कि हाँ मैं घूमने के लिए चार हूं भाई तो गाई उसके बाद उन्होंने मेरे को पूछा कि आप क्या करते हो तो मैंने उनको अपने तो इसका मेरे को एक रीजन देना पड़ा तो भाई यह सब होने के बाद उन्होंने मेरी होटल बुकिंग्स वगरा चेक की और गाइस यह भी एक में चीज है जब आप लोग यहां पर ट्रैवल कर रहे हो ना तो अपनी होटल होटल बुकिंग्स कंफर्म लेके चलो भाई प्रीपेड गर के चलो तो मैंने भी अपनी सारी होटल बुकिंग्स प्रीपेड रख्यों थी अपने ट्रावल आइट नरी के हिसाब से ठीक है तो उसके बाद भाई मेरी एक ना फ्लाइट भी थी क्रिस्चर से ओप्लेंड तक की confirm flight थी थी तो उनोंने मेरे को पूछा आप यहां से मतलब आउकलेंड से क्रिस्चर तक क्या beleza चाओगे तो मैंने उनको बुला कि ऑकले चलेंड से क्रिस्चर जाने तक की credit मेरे ओर भी मतलब places है जहां पर मैंमें डाइट ट्रैवल करना और popular बुझा चाओए है तो मैं local बाइब तक चोड़के आ गया तो उसके बाद आपका भाई यूजिलेंड से आउट हो गया और उसके बाद अभी हम अपने रूम में बैटेंट यह देख लो भाई बाई वैसे तो अभी मेरे पास बाइक है यहां पर देखते हैं बाई बाइक बगार अगर कहीं से सीर हो जाएगा थोड़ा बाइक भी अरेंज कर लेंगे हैं तो आपको इंग्लिश नहीं आती है तो आपको फोन में ही गूगल ट्रांसलेटर कोल के आपको बता भी देते हैं और अगर आप जाधा रिक्वेस्ट करोगे तो आपको एक ट्रांसलेटर भी मिल जाएगा ठीक है तो यहीं सारी चीज़े थी बाकि आज के व्लोग को करते यहीं पर आपको आज का व्लोग देखके मज़ा होगा बाकि हम लोग कल एक्स्प्लोर करेंगे ठोड़ा बहुत औ और यह थोड़ी से इंफोमेशन दिये आपको और मिलते आपको गयासे मस्ते नक्स व्लोग में तब तक के लिए बाए बाए एंड टेक क्यर गाइस